अस्सलाम वालेकुम। KTrade मॉर्निंग आउटलुक में मैं हूं शाम। आज की कुछ न्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमने देखा कि रुपी जो है वो एक डिक्लाइन की तरफ गया है, specially due to debt repayments और इम्पोर्टर्स की तरफ से डॉलर डिमांड। तो अभी करंटली जो पीकेआर है वो तकरीबन 280 के अराउंड ट्रेल कर रहा है। अदर देन दैट हमने ये देखा कि टी बिल्स के ऑक्शंस के रिजल्ट्स आए जिसमें यील्ड्स जो हैं वो गिरी हैं, जिससे ये पता लगता है कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो एक सेफ़ प्ले की तरफ जा रहे हैं। लास्टली ऑयल प्राइसेस हमने देखा कि स्टेडिली एक इंक्लाइन की तरफ गई हैं, स्पेशली ड्यू टू जो पैलेस्टाइन और इसराइल की वॉर चल रही है उसकी वजह से एक टर्मोइल क्रिएट हुआ है। और नॉर्मली भी यही होता है कि ऑयल प्राइसेस ही सबसे पहले एक अफेक्ट इस पर लेती हैं। तो अभी जो करंटली ब्रेंट है वो 90 के अराउंड ट्रेल कर रहा है और डब्ल्यू टी आई 88 के अराउंड ट्रेल कर रहा है। मार्केट सेंटिमेंट हमें ओवरऑल पॉजिटिव ही नज़र आ रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि आईएमएफ का जो रिव्यू है उसमें उसके लिए इकदामात जो लिए जा रहे हैं वो आहिस्ता आहिस्ता टारगेट्स भी फुलफ़िल हो रहे हैं और मोस्ट लाइकली यही लग रहा है कि आईएमएफ का जो प्रॉमिस्ड ट्रेंच है वो पाकिस्तान को रिसीव हो जाएगा, जिसकी वजह से फिर फर्दर डेवलपमेंट्स की तरफ हम मूव कर सकते हैं। And that's all, thank you.